फ्रेंड्स आज हम बात कर रहे हैं अन्जी लंबानी की और साथ मैं बात करेंगे अन्जी लंबानी की कमपनियों की बाज़ार में जबर्दस गिरावट का माहुल बना हुआ है और इस गिरावट के पीचे वज़े है ओमिक्रॉन जिस तरह से लगातर मामले बढ़ रहे हैं और यहाँ पे कहा जा रहा है कि यह बहुत ज़्यादा तेजी से पूरे कम्यूनिटी में इस्प्रेड होने वाला यह और इस ओमिक्रॉन की वज़े से माहुल भी गड़ रहा है और यह जो पैनिक माहुल बना इसका नतीजा है कि बहुत ही जबर्दस गिरावट यह बाज़ार में तो यहाँ पे जो गिरावट हुए है उसके बावजुद भी काफी इस्टेबल लग रहे है फिलाल रिलाइस अ अनिल धिरुबायमाणी कंपणिया धीरे-धीरे अपने सेट्रमन के और बढ़ रही है यानि आप देख लो तो रिलाइस नेवल लान इंजिजरिंग का सेट्रमन हो अलड़ी हो चुका है और दूसरी तरफ रिलाइस कैपिटल भी अप एंसेलडी के त्याद जल से जल उस प कंपणिया जो है रिलाइस पौर और रिलाइस इंफ्राइसर्चर तो यहाँ पर अब संभावना क्या बंद रही है जानेंगे इस वीडियो के मादिम से लेकिन उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एक बेल आइक गिरावट हुई सेंसेक्स करीब 889 पॉइंट गिर गया और 57,000 पर आगया सेंसेक्स और तो आप देख लूँ कि यहाँ पर पैनिक माहौल बन चुका है यह जो गिरावट के पीछे वज़ब बन रही है वो है एक लोक डाउन की संभावना और जो थर्ड वेवाने की बिगार दिया यहाँ पर गिरावट शुरू हो गई लेकिन इसके बीच में भी आपको देखने को मिलेगा कि रिलाइस पावर में बहुत कम गिरावट हुई है यह बता दे कि स्टॉक इतने मजबूत है और अभी इतनी बड़ी गिरावट में जहां बाजार में बड़ा करे पर गिरावट में सारा का सारा जो कारोबार है वो रिनेवल एनर्जी के मादिम से होगा और जो पुरानी कोल बेस जो परंग परागत उरजा क्या सुरूत है उसको कम किया जाएगा लेकिन यहाँ पर जो अपडेट निकल के आ रही है उसके हिसाब से जो कोल बेस थर्मल प् या फिर हाइड्रो गैस के तो उनकी एक लिमिट होती है लेकिन यहाँ पर कोल से प्रोड़क्शन बहुत तेजी से और बहुत जादा हो सकता है और यहाँ पर मौसम की किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम भी नहीं होती है और इसका नतीजा है कि यह आने वाले समय में भी इस समय बात करें अगर हम कि जो कोल जनरेशन के लिए जरूरी है तो सबसे जो बैस्ट एक्जामपल निकल किया रहा वो है तमिलाडू जनरेशन एंड डिस्टूबिशन कोर्पोरेशन का जो फिप्टी-फिप्टी कर रहे है यानि फिप्टी परसेंट वो पॉलुटेट ए इस तरह से बैलेंस एक इस्तेमाल किया जाएगा सरकार भी बढ़री और जिस तरह से टूथ हाउजन सेउंट के लिए अभी बहुत समय है जब हंडे परसेंट पूरी तरह से क्लीन एनर्जी को उपर आ जाएगा पूरा हमारा इंदुस्तान लेकिन अभी समय इसके बीच में फाइदा जो मिलने वाला है वो Reliance Power को मिलेगा और साथ में Reliance Infrastructure को मिलेगा क्योंकि अलड़ी Reliance Power Reliance Infrastructure की ही सब्सदीरी कमपनी है तो अगर बात करें Reliance Power की तो यह दोनो Renewable Energy और साथ में Non Renewable Energy दोनों सेग्मेंट में काम करें कमपनी के प्रोजेक्ट की बात करें तो कोल, ग वेस आपको करना चीए क्योंकि आने वाले समय में बहुत जड़े इलेक्ट्रिसिटी का कंजूम बढ़ने वाला है और ऐसे समय में इन कमपनियों के बेनिफिट मिलने वाले है इनका रिजल्ट भी बैतरी आपको देखनों को मिल सकता है तो इसके बीच में जो सबसे बड़ लेंडर से उसमें SBI Union Bank और IDBI Bank थे जिन्होंने इस Resolution Plan को मंजूरी दे दिये तो यह जो कंपनी अब Reliance दिरुबाय अंबानी ग्रूप के कंट्रोल में से जाएगी इन दिखिल मर्चंट के पास और एक तरह से एक बड़ी टेंशन से मुक्त हो चुके है निलंबानी यहाँ प पर कोई बड़ी संभावन है पॉजिटिव बाकी नहीं है यहाँ पर हो सके तो एक दो सर्कीट ओल लगेंगे आपको इसमें से भी निकल जाना चीए बात कर लेते हैं हम Reliance Power की तो Stock 13.15 पर आया था 2.59% की गिरावट देखना को मिलिया आपको Friday के दिन में और यह गिरावट 50 रुभी का ही है फिलाल स्टोक 13 पर मिल रहा है और काफी ज्यादा करेक्शन बाजार में आज चुका है 57.000 पर आज चुका है तो ऐसे में अभी भी स्टोक 13 के आसपाच ट्रेट कर रहा है तो मजबूत है खरीदारी आपको करनी चेह लेकिन अभी भी बाजार में करेक्शन के आसपाच या उससे थोड़ा नीचे जाता हो दिखाई दे सकता है उपर की तरो मूग करने बें जो टार्गेट निगल किया रहे है वो 13.62 का फ़र्च टार्गेट है सेकेंड 14.08 का टार्गेट है थर्ड 14.4 से उनका टार्गेट है तो तेजी बनी तो फिर यह आपको पातार अच्छा हो रहा है और अनी लंबानी के सारे के सारे जो मैटर अपसॉल होने लगे काफी कंपनियों से वो बाहर निकल चुके तो आने वाले समय इन कंपनियों में ध्यान दे पाएंगे और वैसे भी उन्होंने अपनी होल्डिंग भी काफी अची बढ़ा दिये उन सा पैनिक माहल यहां पर बनाए का फिर ची तेजी बन चुकी तो फिर हंडेट के नीचे आ चुका है तो यहां से आप पैनिक सेलिंग सुरू हो सकती है तो निचले लेवल से खरिदारी का मौका यहां पर भी आप ढूंद सकते है 23.75 52 वी का लो है 114.52 वी का यह फिलाल स्टॉक एक बार इसके पिवोट लेवल को चेक कर ले दें तो यहां से अगर स्टॉक स्लिप होता है तो 96.43 पर फर्स सपोर्ट मिलेगा स्टॉक और नीचे की तरब स्लिप हुआ तो 94.42 तक जा सकता है थर्ड जो सपोर्ट निकल किया रहा वो 90.63 का है उपर की तरब मौक कर तो थोड़ा सा वेट करें फिर उसके बाद में दिवेस के बार में सोचे कंपनी काफी अच्छी है दोनों कंपनी में दिवेस बनाए रखे यह आपको आच्छा आने वाले रिटरन सांदार रिटरन मिलने के संभावना बजनेगी आजने वाले समय में अब हम बात कर लेंग और इसकी परफॉर्मेंस को अगर देखे तो 1.5050 रुपी कालो है 5.0550 रुपी का ही बना है लेकिन उस ही के बाद इस्टॉक वहा तक नहीं जा पार है काफी नीचे अभी भी पौने चार रुपे के आसपास है एक बार इसके पीवट लेवल को चेक कर लिए तो यहां से नीचे गया तो 3.45 तक जा सकता है तीसरा जो सपोर्ट निकल कर रहा है वो 3.30 का है उपर की तरह मुग करने पर जो टार्गेट निकल कर रहे हो 3.90 का फर्ष्ट टार्गेट है 4.05 का सेकेंड टार्गेट है 4.20 का थर्ड टार्गेट है तो फिलाल यहां पे आपको साड़े से लेकर सारे तीन के बीच में स्टॉक की ट्रेड करता हूं आपको दिखाई दे सकता है अब हम बात कर लेंगे रिलाइस कापिटल की तो यहाँ पर भी हमें थोड़ी सी गिराउट देखना को मिली 13.15 पर 2.59 पर गिराउट देखना को मिली बीच में अच्छी तेजी बनी थी लेकिन फिर वापस गिराउट का दौर सुरू हुआ है क्योंकि अब यह NCLT के तयाद इसकी कारवाई होगी जो भी इसकी कंपणी की निलामी है अब NCLT करेगी क्योंकि इनके जो लेंडर से उन्हों ने यह रिक्वेस्ट किती RBA से और RBA ने इसकी सिपारिश किती NCLT को की इसको NCLT के तयाद लिया जाए और इसके कारवाई जल से जल करके जो भी इनके लेंडर से उनका पैमेंट चुकाया जाए तो अब यह कारवाई जल्दी होगी और यह कंपनी भी बिग जाएगी तो अनिलंबानी की बड़ी मुसिबत से बाहर निकलने का रास्ता खुल अब जब उसकी प्राइज 20 से लेके 22 के आसपास थी अब यह 13 तक आसक है काफी नीचे आ गया तो आपको निवेस में से इसमें से निकाल लेना चीए एक बार इसके पीवोट लोल को चक कर लेते हैं तो यहां से अगर श्टॉक स्लीप होता है तो 12.60 पर फर्स सपोर्ट है श्टॉक और नीचे गया तो 12.15 तक जा सकता है और थर्ड सपोर्ट 11.40 का निकल के आ रहा है उपर की तरह अगर श्टॉक मूग करने लगा तो 13.80 का फर्स टार्गेट है सेकेंड 14.55 का टार्गेट हो 15 का टार्गेट है तो तेजी बनी तो यह 15 तक टच कर सकता है अगर कु 35% का लोर सरक्रिट लगा है 4.35 पर श्टॉक है और काफी समय से श्टॉक इसी जग़ा पर ट्रेड करता हूँ आपको दिखाई दे रहा होगा तो यह सारी कंपनियों में से आपको निकल जाना चीए और आपका जो भी इन्वेस्टमेंट है उसको रिलाइस इंफरा और रिल ले जा पाएंगे तो निवेस्ट बनाए रखें लेकिन फ्रेंड कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनस एडवेजी से बाएडवेज ले या अपना कुद का रिसर्च करें क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल प्रपच के लिए ही बनाए करते हैं